नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel DTH tricks world में। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको MPEG-2 set top box में सैटेलाइट ऐड करने का और टीपी ऐड करने का सबसे आसान तरीका बताऊंगा। दोस्तों आपने देखा होगा कि MPEG-4 set top box में आपको सैटेलाइट और टीपी ऐड करने का ऑप्शन भी मिल जाता है, लेकिन दोस्तों कुछ MPEG-2 set top box भी ऐसे आते हैं जिनके अंदर आपको सैटेलाइट और टीपी ऐड करने का ऑप्शन मिलता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बताऊंगा कि किस तरह से आप उन MPEG-2 set top box में सैटेलाइट ऐड कर सकते हैं और टीपी ऐड कर सकते हैं। तो इसकी कंप्लीट जानकारी पाने के लिए आपको ये वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देखना होगा, तभी आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी मिल पाएगी। और यहाँ पे दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बोलना चाहता हूँ कि आप लोग वीडियो देख लेते हैं लेकिन वीडियो को लाइक नहीं करते, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपसे बोलना चाहता हूँ कि आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को दबा के ऑल पे क्लिक कर दीजिए। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको MPEG-2 set top box में सैटेलाइट और टीपी ऐड करने का सबसे आसान तरीका बताऊंगा। दोस्तों बहुत से लोगों के पास में कुछ इसी तरह के इंटरफेस वाला सेट टॉप बॉक्स होगा जिसके अंदर दोस्तों आपको सैटेलाइट और टीपी ऐड करने का ऑप्शन मिल जाता है। तो ये देखते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस इसके अंदर मिलता है। तो इस तरह के सेट टॉप बॉक्स में दोस्तों आप सैटेलाइट बहुत ही आसानी से ऐड कर सकते हैं। तो इसके लिए दोस्तों आपको करना है क्या, आपको दोस्तों अपने सेट टॉप बॉक्स के मेन्यू मेन्यू में जाना है। मेन्यू में जाने के बाद में दोस्तों आपको राइट बटन दबाना है। राइट दबाने से दोस्तों कुछ इस तरह से इंटरफेस ओपन होगा सैटेलाइट का, जहाँ पे आपको add satellite, edit satellite, delete satellite, auto scan, NIT search, satellite search और पीआईडी सर्च का ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पे जाना है आपको डिलीट सैटेलाइट में। दोस्तों इसमें जाने के बाद में आपको अपने सेट टॉप बॉक्स में मौजूद सारी की सारी सैटेलाइटें वो डिलीट कर देनी है एक बार। तो यहाँ पे दोस्तों मौजूद सभी सैटेलाइटों को आपको सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में दोस्तों आपको रिमोट से मेन्यू का बटन दबाना है और उसके बाद में दोस्तों आपको ओके पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ओके पे क्लिक करेंगे दोस्तों आपके सेट टॉप बॉक्स में मौजूद सभी सैटेलाइटें डिलीट हो जाएगी। इसके बाद में दोस्तों आपको जाना है एड सैटेलाइट के ऑप्शन में, जो कि सबसे ऊपर ऑप्शन मिल जाता है। एड सैटेलाइट में जाके दोस्तों आपको यहाँ पे DD Free Dish का जो सैटेलाइट है वो ऐड करना है। तो सबसे ऊपर दोस्तों आपको सैटेलाइट का नाम मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको इसे रीनेम करना है। रीनेम करने के लिए आपको एक नंबर का बटन दबाना है। उसके बाद में यहाँ पे कीबोर्ड ओपन होगा, तो यहाँ पे जो भी नाम लिखा हुआ रहेगा उसको आपको डिलीट करना है। एग्जिट का बटन दबाएंगे तो ये डिलीट हो जाएगा। उसके बाद में आपको यहाँ पे DD Free Dish लिख देना है। तो यहाँ पर देखिए मैं DD Free Dish लिख रहा हूँ और इसके बाद में दोस्तों जैसे DD Free Dish आप लिखते हैं इसके बाद में आपको मेन्यू का बटन दबा देना है। यहाँ पर मेन्यू का बटन दबाने के बाद में दोस्तों आपको रिमोट से ओके प्रेस कर देना है। तो यहाँ पे दोस्तों जो आपने सैटेलाइट सेव किया है, सैटेलाइट का नाम डाला है, वो यहाँ पे सेव हो जाएगा। इसके बाद में दोस्तों आपको लॉन्गिट्यूड डालना है। तो यहाँ पे जो लॉन्गिट्यूड रहेगा वो जीरो नाइन थ्री फाइव जीरो यहाँ पे लिख देना आपको। यहाँ पे पॉइंट ऐड नहीं होगा तो आपको यहाँ पे जीरो नाइन थ्री फाइव जीरो लिख देना है। उसके बाद में आपको यहाँ पे L N B type select करना है। एल एन बी टाइप दोस्तों सी बैंड के लिए स्टैंडर्ड रहेगा, जिसमें एल एन फ्रीक्वेंसी जीरो इक्यावन पचास रहेगी। और यहाँ पे हम DD Free Dish का सैटेलाइट ऐड करने तो यहाँ पे के you band के लिए आपको दोस्तों यूनिवर्सल रखना है, क्योंकि DD Free Dish का जो सैटेलाइट है वो के you band का है। तो यहाँ पे एल एन बी टाइप यूनिवर्सल रहेगी और एल एन बी पावर आपको तेरह बाई अठारह वोल्टेज रखना है। और आपने अगर डिस्क्यूसी लगाया तो आप यहाँ पे डिस्क्यूसी का पोर्ट सिलेक्ट कर सकते हैं। एल एन बी फ्रीक्वेंसी वन और एल एन बी फ्रीक्वेंसी टू में आपको कोई चेंज नहीं करना है। तो देखते हैं कुछ इस तरह से आपको सेटिंग करनी है। इसके बाद में दोस्तों आपको मेन्यू का बटन दबाना है। मेन्यू का बटन दबाने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पे रिमोट से ओके दबा देना है। तो इस तरह से दोस्तों आपका जो सैटेलाइट है वो सेव हो जाएगा। अब इसके बाद में दोस्तों दूसरा ऑप्शन आता है एडिट सैटेलाइट का।
तो यहाँ से दोस्तों आप अपने सेट बॉक्स में मौजूद सैटेलाइट को एडिट कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ये सब कुछ जो हमने ऐड किया था वो यहाँ पर ऐड है। तो अगर आप इनमें कोई चेंज करना चाहते हैं तो एडिट कर सकते हैं यहाँ पर। तो मैं इसे चेंज नहीं करूँगा। इसके बाद में दोस्तों ऑप्शन आता है डिलीट सैटेलाइट का, तो यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। और इसके बाद में दोस्तों आपको ऑटो स्कैन का, एनआईटी सर्च का, सैटेलाइट सर्च का और पीआईडी सर्च का ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पे दोस्तों आप इनसे चैनल सर्च करा सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों ऑटो स्कैन से पहले मैं आपको एनआईटी सर्च और सैटेलाइट सर्च के बारे में बता देता हूँ कि किस तरह से ये वर्क करती है। तो यहाँ पर देखिए जो एनआईटी सर्च है उसके बारे में मैं पहले आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे एनआईटी सर्च में आप जाएंगे तो आपको दोस्तों कुछ इस तरह से ऑप्शन मिल जाएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आपको टीपी ऐड करने का ऑप्शन मिल जाता है, तो आप इसमें टीपी ऐड कर सकते हैं। तो सबसे नीचे ऑप्शन मिलता है आपको ऐड टीपी का, तो उसमें जाना है आपको और उसके बाद में आपको यहाँ पे टीपी ऐड करने का ऑप्शन मिलता है। तो मैं यहाँ पे टीपी ऐड कर रहा हूँ। तो यहाँ पे जो टीपी फ्रिक्वेंसी है DD Free Dish की, तो वो रहेगी ग्यारह जीरो नब्बे, सिंबल रेट रखनी है उनतीस पाँच सौ और पोलरिटी वर्टिकल रहेगी। तो यहाँ पर जैसे ही आप इसे वर्टिकल करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे सिग्नल आ जाएगा। तो देखते हैं सिग्नल बहुत ही अच्छी तरीके से आ रहा है और आपको इसे सेव कर देना है। दोस्तों मेरे यहाँ पे अभी थोड़ा मौसम ख़राब है, इसी कारण से सिग्नल कम दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको टीपी ऐड करने का ऑप्शन मिल जाता है, आप डिलीट भी कर सकते हैं और टीपी को अगर आप स्कैन करना चाहते हैं तो यहाँ से आप उसे स्कैन भी कर सकते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों कुछ इस तरह से आप टीपी ऐड कर सकते हैं। और इसके बाद में दोस्तों मैं आपको सैटेलाइट सर्च के बारे में बता देता हूँ। तो यहाँ से मैं बैक जाऊँगा और बैक जाने के बाद में देखिए सैटेलाइट सर्च का ऑप्शन मिलता है। सैटेलाइट सर्च में होता क्या है कि दोस्तों जो हमारे सेट बॉक्स में मौजूद सैटेलाइट हमने सेव की रहती है वही यहाँ पे स्कैन होती है। तो सैटेलाइट में मौजूद जितनी भी टीपीआई यहाँ पे सेव रहती है वही टीपीआई यहाँ पे स्कैन रहती है, कोई दूसरी टीपी अलग से स्कैन नहीं होती है। और दोस्तों सैटेलाइट सर्च के बाद में आपको पीआईडी सर्च का ऑप्शन मिलता है जो कि ज़्यादा काम में नहीं आता। उसके बाद में दोस्तों अब मैं आपको ऑटो स्कैन के बारे में बता देता हूँ। जैसे दोस्तों हम M P G four set top box में ब्लाइंड स्कैन करते हैं, वैसे ये M P G two set top box में आपको ऑटो स्कैन का ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों सैटेलाइट ऊपर आ चुका है DD Free Dish का। और आपको दोस्तों सर्च मोड को हमेशा फ्री रखना है। फ्री रखने के बाद में दोस्तों आपको रिमोट से ओके दबाना है। ओके दबाते ही दोस्तों आपका जो सेट बॉक्स है वो ऑटो स्कैन आना चालू हो जाएगा और उसमें दोस्तों चैनल आने चालू हो जाएंगे। बस दोस्तों कंडीशन यहाँ पर यह है कि आपकी जो डिश है वो प्रॉपर सही तरीके से सेट होनी चाहिए, तभी दोस्तों आपके सेट बॉक्स में चैनल आएंगे। तो यहाँ पर देखिए मेरी डिश सही ढंग से सेट है, इसी कारण से देखिए दोस्तों यहाँ पे चैनल आ रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों अभी एक सौ तिरपन चैनल आ चुके हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे जो हमारा सेट बॉक्स है वो ऑटो स्कैन कंप्लीट हो चुका है। चैनल लिस्ट दिखाने से पहले दोस्तों मैं आपको एक और फीचर यहाँ पे बता देता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों आपको चैनल का ऑप्शन मिलेगा, उसमें दोस्तों सबसे नीचे आपको ऐड चैनल का ऑप्शन मिल जाता है। तो ऐड चैनल में दोस्तों आप जाएंगे तो कुछ इस तरह से ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों हमने ऑटो स्कैन किया था। ऑटो स्कैन करने से देखिए हमारे सेट बॉक्स में सभी टीपीआई यहाँ पे आ चुकी है। यहाँ से दोस्तों आप सभी टीपीओ के सिग्नल चेक कर सकते हैं और अगर कोई नई टीपी ऐड करना चाहते हैं तो ऐड भी कर सकते हैं और डिलीट भी कर सकते हैं। और यहाँ से आप किसी भी टीपी को अगर सर्च करना चाहते हैं तो सर्च भी कर सकते हैं। और देखिए दोस्तों मैं आपको यहाँ पे सभी टीपीओ के सिग्नल बता रहा हूँ। तो देखते हैं सिग्नल बहुत ही अच्छी तरीके से आ रहा है। और अब दोस्तों मैं आपको यहाँ पर चैनल लिस्ट बता देता हूँ जो कि यहाँ पर हमारे सेट बॉक्स में स्कैन हुई है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों सबसे पहले आपको जी नेटवर्क के कुछ temporary free to air channel मिल जाते हैं। दोस्तों मैंने साइड में ब्लर किया है ताकि कॉपीराइट इशू ना हो, बाकी आप देखते हैं बैकग्राउंड में चैनल चल रहे हैं।
और जो चैनल यहाँ पे स्कैन हुए मैं आपको बता रहा हूँ, इकतीसवें नंबर से DD Free Dish के चैनल चालू हो चुके हैं। तो यहाँ पर DD news, DD national, DD retro और जी अनमोल मिल जाता है। फिर डीडी के चैनल है, एफ जी मूवीज़ मिल जाता है, बी फोर यू मूवीज़, आज तक तेज, बी फोर you Bhojpuri, Dhinchak, big magic Ganga और भी चैनल आपको मैं चला के बता रहा हूँ यहाँ पर। तो ये देखते हैं सभी चैनल दोस्तों बिल्कुल फ्री टू एयर हैं, कोई चार्ज आपको देना नहीं पड़ता। Lok Sabha TV, Rajya Sabha TV, Shemaroo TV, Dangal TV, Bhojpuri cinema, Zee Bioscope, F G cool, Star Utsav भी मिल जाता है, सूर्य सिनेमा और ये देखिए सोनी पल, Rishte Cineplex, movies plus, Colors Rishte, B four you Kadak, Manoranjan TV, TV nine Bharatvarsh और दबंग मिल जाता है, जी अनमोल सिनेमा मिल जाता है, NDTV India, Surya Bhojpuri entertain movies मिल जाता है और बिग मैजिक मिल जाता है आपको, news eighteen India, nine X M, Maa movies, Zee Hindustan, DD Bharati और Masti TV, B four you music, India TV, news nation, news twenty four, Republic Bharat, Aaj Tak, ABP news, Zee news मिल जाएगा और जी पंजाबी मनोरंजन मूवीज मिल जाता है, साधना भक्ति मिल जाएगा और इसके बाद में डीडी स्पोर्ट मिल जाता है और यहाँ पर एफ जी धाकड़ मिल जाता है, माँ पंजाबी, न्यूज़ स्टेट, यूपी के जिंग मिल जाता है और Lord Buddha TV, M T V beats, Fakt Marathi और शेमारू मराठी बाणा। इसके बाद दोस्तों एम एच आर डी के कुछ एजुकेशनल चैनल हैं जो कि यहाँ पर मिल जाते हैं आपको और ई विद्या के एजुकेशनल चैनल हैं जो यहाँ पर चल रहे हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर एक सौ तिरपन चैनल आपको MPEG-2 Set Top Box में मिलते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया कि किस तरह से आप अपने MPEG-2 Set Top Box में सैटेलाइट और टीपी ऐड कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपके सेट टॉप बॉक्स में भी सेम इंटरफेस आता है तो आप दोस्तों इसी तरीके से सैटेलाइट और टीपी ऐड कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी मिल गई होगी। अगर दोस्तों आप मेरे द्वारा दी गई जानकारी से संतुष्ट हैं तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को दबा के ऑल पर क्लिक कर दिए ताकि आप हमारे आने वाली सभी इंटरेस्टिंग वीडियो सबसे पहले अपने मोबाइल पर देख पाएँ। तो मिलता है दोस्तों अगली वीडियो में, धन्यवाद दोस्तों।